Hello guys, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. बेटा 30 जुलाई की हम लोग वर्कशीट कर रहे हैं, वर्कशीट नंबर 34, जिसमें तिरछी रेखाएं या स्लैंटिंग लाइंस के बारे में बताया गया है कि रमा के घरों में, घर में एक पहाड़ की तस्वीर लगी थी। जब उसने ध्यान से देखा तो पहाड़ों में से कुछ रेखाएं दिखी जो कि सभी पहाड़ों में दिखाई दे रही थी। दो तिरछी रेखाओं को जोड़कर क्या बन रहा था बेटा? पहाड़ बन रहा था। तभी उसकी नजर जन्मदिन की टोपी पर गई तो उसने देखा वह भी कैसे दिख रही है, ऐसी तिरछी रेखा पहाड़ जैसी दिख रही है, जैसे ये पहाड़ ऐसे तिरछी रेखाओं पे दिख रहे थे। रमा को मजा आया और वह अपनी कार्यपुस्तिका में तिरछी रेखा ढूंढने लगी। आइए मिलकर हम भी उसकी मदद करें। चित्रों में स्लांटिंग लाइंस को ढूंढकर उन पर नीले रंग से ट्रेसिंग कर दें। तो भाई जैसे कि ये स्लांटिंग लाइन है, उसने दिखा दिया, ये स्लांटिंग लाइन है ना, ये स्लांटिंग लाइन है, ये स्लांटिंग लाइन है, इधर भी होगी स्लांटिंग लाइन, बिल्कुल ऐसे ही, ऐसे इधर भी होगी, जैसे ये है तो इधर भी होगी, ऐसे। मिलकर हम सभी तिरछी रेखाओं को लाल रंग में मिलाकर पतंग के चित्र को पूरा कर देते हैं भाई। तो जितनी भी तिरछी रेखाएं हैं इनको मिला दो ऐसे, और क्या बन जाएगा ऐसा करने पर? पतंग बन जाएगी। ठीक है, हालांकि ये मैंने नीले रंग से मिलाया बेटा, आपको इसको लाल रंग से मिलाना है, यानी कि आप इसको कुछ ऐसे मिलाएंगे। ठीक है, तो रंग से हालांकि इतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, पर क्वेश्चन में लाल रंग से कहा गया तो लाल से ही मिलाइएगा। ठीक, आगे देखते हैं भाई, स्लैंटिंग लाइन पर पीले रंग से इसको ट्रेस करें। तभी देखो कैसे ट्रेस करेंगे पीले रंग से, ये पीला रंग हो गया तो ऐसे ट्रेस करेंगे। ठीक, तो इस तरीके से आप इसको ट्रेस कर देंगे। So thank you so much for watching the video friends. Please subscribe to our channel and keep supporting us.